Hey guys, this is Preeti. आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं 7 September के करंट अफेयर। इससे पहले मैं आपको एक खुशखबरी देना चाहूँगी कि नितिन सर मामा बन चुके हैं और हम बन चुके हैं बुआ। तो आप सभी लोग इस चीज़ को सेलिब्रेट कर सकते हैं और नितिन सर को ज़रूर कॉन्ग्रेचुलेट करें। आइए शुरू करते हैं टॉपिक को। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगी कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करें। बात करते हैं आज के पहले क्वेश्चन की। क्वेश्चन हमारा, भारत की पहली महिला फ्लाइट कमांडर कौन बनी है? तो इनका नाम है सालिजा धामी। सालिजा धामी बनी है भारत की पहली महिला फ्लाइट कमांडर। आज के हम लोग पहले क्वेश्चन की बात करते हैं। ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स 2019 में कौन सा शहर शीर्ष पर है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा? वियना, जो कि कहाँ पे है? ऑस्ट्रिया का एक शहर है, ये नंबर वन पे है। अच्छा, इसमें किन किन चीज़ों को बेस माना जाता है? तो यह रिपोर्ट जारी की गई है द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा। इसमें किसी विशेष देश को इन पांच श्रेणियों के आधार पर रैंकिंग प्रदान की जाती है, जिसमें क्या-क्या है? अस्थायित्व, संस्कृति एवं पर्यावरण, स्वास्थ्य देखभाल, शिक्षा और आधारभूत अवसंरचना। इस पूरी रिपोर्ट में 140 शहरों को शामिल किया गया और उनके रहने के आधार पर रैंकिंग दी गई। यहाँ पे बात आती है कि भारत को कौन सी रैंकिंग दी है, तो भारत की शहर नई दिल्ली को 118वीं रैंकिंग दी गई है। और अंतिम रैंक किसे दिया गया है? तो द दमिश्क को। ठीक है, इस यूनिट की स्थापना हुई थी 1946 में और इसका मुख्यालय है लंदन में। इसका प्रमुख कार्य है पूर्वानुमान और सलाहकारी सेवाएं प्रदान करना। अगला क्वेश्चन हमारा, टेस्ट इतिहास में किसी टीम की कप्तानी करने वाले सबसे कम उम्र के खिलाड़ी कौन बने हैं? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा राशिद खान। राशिद खान जो कि एक लेग स्पिनर हैं अफगानिस्तान के, ये बने हैं टेस्ट मैच के सबसे युवा सबसे युवा कप्तान, याद रखिएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं इनकी उम्र कितनी है, 20 साल 350 दिन। इस दौरान जिम्बाब्वे की पूर्व कप्तान तातेंदा ताइबू जो कि 20 साल 358 दिन का इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा है, जिन्होंने श्रीलंका के विरुद्ध 2004 में सबसे कम उम्र में कप्तानी का रिकॉर्ड बनाया था। बाकी आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं कि राशिद खान जो कि अफगानिस्तान के हैं, उसके बाद तदिंदा ताइबू जो कि जिम्बाब्वे के हैं, उसके बाद है भारत के नवाब अली पटौदी जो कि 21 साल 77 दिन के हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, हाल ही में चर्चित शेफाली वर्मा का संबंध किस खेल से है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा? शेफाली वर्मा संबंधित है क्रिकेट से और अभी हाल ही में ये भारतीय महिला क्रिकेट टीम में इन्होंने जगह बनाई है। ये दक्षिण अफ्रीका के विरुद्ध टी ट्वेंटी सीरीज खेलेंगी। ये कभी-कभी ये दाएं हाथ की बल्लेबाज हैं, ठीक है। वे महिलाओं की इंडियन प्रीमियम लीग में वेलोसिटी की तरफ से खेल चुकी हैं। और शेफाली वर्मा की बात करें तो इन्होंने महिला टी ट्वेंटी चैलेंज में अच्छे प्रदर्शन के आधार पर टीम में चुना गया है, याद रखिएगा।
अगला हमारा, लोकतंत्र के स्वर और रिपब्लिकन एथिक पुस्तकों का संबंध किस नेता से है? तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा हमारा? रामनाथ कोविंद से है। ठीक है, ये पुस्तकें रामनाथ कोविंद द्वारा अपने कार्यालय में दूसरे वर्ष जुलाई 2018 से जुलाई 2019 के दौरान दिए गए पंचानवे भाषणों का संकलन है। और इसका किसने जारी किया है? तो नई दिल्ली में उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू द्वारा इसे जारी किया है। अगस्त 2019 में रामनाथ कोविंद को गिनी, जो कि एक अफ्रीकी देश है, इसके सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया, जिसका नाम क्या है? नेशनल ऑर्डर ऑफ मेरिट। ठीक है, जो कि गिनी का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। अगला क्वेश्चन हमारा, भारत के किस राज्य में अटल बिहारी चिकित्सा विश्वविद्यालय बनाए जाने की घोषणा की गई है? तो उत्तर प्रदेश में। आपको पता है वाजपेयी जी का निधन हुआ था 16 अगस्त 2018 को, और अभी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जो कि उत्तर प्रदेश के हैं, इन्होंने एक मीटिंग बुलाई और उसमें इन्होंने घोषणा किया कि यह विश्वविद्यालय कहाँ पे बनाया जाएगा? लखनऊ में। इसके साथ साथ सरकार ने 50 एकड़ की ज़मीन भी आवंटित कर दिया है और तेज़ी से काम करने का आदेश दिया है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि हाल ही में फीफा विश्व कप 2022 का लोगो जारी किया गया है, यह कतर की किस चीज़ से प्रभावित है? तो ये प्रभावित है 19 साल से। कैसे, आइए पढ़ते हैं। इस लोगो के बैकग्राउंड में मरून रंग दिया गया है। ठीक है, फीफा वर्ल्ड कप कब होने वाला है? 2022 में कतर में, जिसमें कुल 32 टीमें हिस्सा लेंगी और पहली बार होगा जब फीफा वर्ल्ड कप गर्मी के बजाय सर्दियों में खेला जाएगा। ठीक है, फीफा आपको पता है कि फुटबॉल खेल की सर्वोच्च संस्था है, जिसका अर्थ क्या है? Federation of international de football association, अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल महासंघ हम लोग हिंदी में जानते हैं। इसकी स्थापना कब हुई है? 21 मई 1904 को, और इसका मुख्यालय है ज्यूरिख, स्विट्जरलैंड। उसके बाद है इसके अध्यक्ष कौन है? तो जियानी इन्फेंटिनो। ठीक, नेक्स्ट है हमारा कि इंटरनेशनल डे ऑफ चैरिटी किस दिन मनाया जाता है? तो 5 सितंबर, जिसे हम लोग शिक्षक दिवस के रूप में मनाते हैं, संयुक्त राष्ट्र द्वारा घोषणा की गई है इंटरनेशनल डे ऑफ चैरिटी के रूप में मनाए जाने की। अब जैसा कि इमेज में आपने देखा कि यहाँ पे मदर टेरेसा है, तो मदर टेरेसा के निधन की, निधन के वर्षगांठ के रूप में मनाए जाने के लिए यह चार, यह तारीख चुनी गई है। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा हर साल इसे मनाया। अच्छा, आप लोग को लग रहा होगा आज मैं थोड़ा जल्दी पढ़ा रही हूँ, हाँ, क्योंकि आज मुझे अभी घर निकलना होगा, न्यूज़ मैंने आपको पहले ही दे दिया है, तो इस वजह से बहुत ज़्यादा मैं खुश हूँ। ठीक है, तो आप लोग आज मैनेज कर लीजिए, बाकी आपको कोई इशू नहीं होगा। चलिए फिर हम लोग बात करते हैं मदर टेरेसा की, तो 1979 में इन्हें शांति का नोबेल दिया गया। और बाकी मैंने आपको बता ही दिया है कि 5 सितंबर को राष्ट्रीय शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है।
बात आई है संयुक्त राष्ट्र की, तो संयुक्त राष्ट्र के महासचिव कौन है? एंटोनियो गुटेरस। इसका मुख्यालय है न्यूयॉर्क यूएसए में और इसकी स्थापना हुई है 24 अक्टूबर 1945 को। अगला क्वेश्चन है हमारा कि भारत का सबसे ऊंचा एटीसी टावर कहाँ लगाया गया है? तो भारत का सबसे ऊंचा एटीसी टावर ये लगाया गया हमारा दिल्ली में। या किससे संबंधित है? तो हमारे उड्डयन विभाग से। केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने दिल्ली के इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे नई दिल्ली में एक नए यातायात, हवाई यातायात नियंत्रण टावर का उद्घाटन किया गया, जिसका नाम क्या है? ATC tower. इसकी ऊंचाई क्या है? 101.9 या लगभग 102 मीटर और यह भारत का सबसे ऊंचा टावर है, जिसकी लागत है साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए। अगला हमारा कि किसे lamp of peace of Saint Francis पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो मोहम्मद यूनुस को। ठीक है, ये आप इमेज देख सकते हैं, मोहम्मद यूनुस को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। 2006 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित बांग्लादेश के प्रोफेसर हैं मोहम्मद यूनुस। इनको शांति और सद्भाव स्थापित करने के लिए यह अवार्ड दिया गया है। इसके अलावा इटली में इन्हें ऐतिहासिक पापल बेसिलिका ऑफ आसीसी में उन्हें पुरस्कृत किया गया है। ठीक, पुरस्कार ग्रहण करते समय इन्होंने कहा कि धन, पर्यावरण क्षरण और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के विकास से मानव जाति के अस्तित्व को खतरा हो गया है। ठीक है, और लैंप ऑफ पीस पुरस्कार पहली बार 1981 में पोलैंड के मजदूर संघ के नेता वालेसा को दिया गया था, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, साइबर अपराध जांच और फॉरेंसिक पर पहला राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ पे आयोजित हुआ है? तो ये कहाँ पे आयोजित हुआ है? नई दिल्ली में, याद रखिएगा। अब अगर हम लोग बात करें तो इसका आयोजन केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो द्वारा किया गया है। इस सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य है एक ऐसा मंच बनाना जहां जांचकर्ताओं, वकीलों, फॉरेंसिक विशेषज्ञों और शिक्षाविदों को साथ लाकर साइबर अपराध से संबंधित चुनौतियों और इसके समाधान के तरीकों पर चर्चा करना था। यह सम्मेलन राज्य पुलिस और प्रवर्तन एजेंसियों के लिए अपनी सर्वश्रेष्ठ कार्यप्रणाली को साझा करने का एक मंच है। ठीक, चलिए अब कल के क्वेश्चन का रिवीजन आज टाइम नहीं है तो आज आप एक काम करिएगा कि आप इस PDF को डाउनलोड कर लीजिएगा डिस्क्रिप्शन से और ख़ुद से रिवीजन करके वेबसाइट से आप सॉल्व कर लीजिएगा। मैं आज आपको एक क्वेश्चन दे देती हूँ, question of the day, global goalkeeper award से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो सोचिएगा, सोच के इसका सही आंसर बताइएगा। ठीक है, तो बिल्कुल बुरा मत मानिएगा, देखिए आप हमारा परिवार है तो अपनी खुशियां हम आपके साथ ही शेयर करेंगे। ठीक, तो आप अच्छे से पढ़ाई करिए और बाकी मैंने आपको बता दिया, अगर आपको नोट्स परचेज करना हो तो आप वेबसाइट पे विजिट करिए, वहाँ से नोट्स परचेज कर सकते हैं। साथ ही वहाँ पे क्वेश्चन ऑलरेडी हैं, आप वहाँ पे सभी सब्जेक्टिव क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके साथ साथ आज जो मैंने आपको करंट अफेयर पढ़ाया आप उसको भी प्रैक्टिस कर सकते हैं कि कितने क्वेश्चन आपके तैयार है और कल के क्वेश्चन भी पढ़ सकते हैं। तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ठीक। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। और कल देखिए, हो सकता है आप लोग का फ़ोन ना उठ पाए, थोड़ा सा अगर आपको कोई भी इशू आता है तो आप मैसेज डाल दीजिएगा, फ्री होते ही आपको रिवर्ट किया जाएगा, तो बिल्कुल परेशान मत होइएगा। Thank you, thank you so much.